रिटेल इन्वेस्टर और ट्रेडर को इंडिया में जो बचाने वाली गवर्नमेंट एंटिटीज़ है, जो रेगुलेटरीज है, अगर उनके ऊपर ऐसे एलिगेशंस लगेंगे और जस्ट इन केस अगर वो एलिगेशंस सच साबित होते हैं, तो आप और हम जैसे लोगों का क्या होगा, एक रिटेल इन्वेस्टर का कितना भरोसा रहेगा स्टॉक मार्केट के ऊपर, वो क्वेश्चनेबल है, नो डाउट। ठीक है, इस वीडियो में हम बात करेंगे hindenburg REPORT जो आई है उसके बारे में। आपने सभी ने पढ़ लिया होगा क्या रिपोर्ट है, काफ़ी सारी यूट्यूब वीडियोस देख ली होगी, क्या फैक्ट्स है, क्योंकि लोग अनबायस्ड होकर बात नहीं करते। लोग या तो सीधी डायरेक्टली बात कर रहे हैं भाई hindenburg हमेशा सही होता है, या फिर वो बात कर रहे हैं हमारा इंडिया सही है, वो तो बस एक शॉर्ट सेलर है। लोग दोनों तरफ की बात करते हैं, या तो कोई सही है या कोई गलत है, लोग ऐसी बात करते हैं। हम बात करेंगे फैक्ट्स की, फैक्ट्स की बात करेंगे, दोनों तरफ का पॉइंट ऑफ व्यू मैं थोड़ा अपने बारे में समझाऊंगा कि मैं क्या सोचता हूँ मार्केट को लेकर, मैं क्या देखता हूँ, कितना क्रैश देखने को मिल सकता है, क्या क्रैश होगा भी कि नहीं होगा, मार्केट बुलिश रैली पकड़ लेगा, Adani Stocks का क्या व्यू मेरा है उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा। लॉन्ग टर्म Adani Stocks को और कितना होल्ड करना चाहिए, क्या कल मार्केट खुलने के बाद में क्रैश देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, इसके बारे में भी थोड़ा सा टेक्निकली भी डिस्कस करेंगे, थोड़ा बहुत फंडामेंटल्स को भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले बात करते हैं भैया रिपोर्ट की। तो रिपोर्ट में सीधा hindenburg ने एलिगेशंस लगाए हैं सेबी चेयरपर्सन के ऊपर। हम सोच रहे थे कोई स्टॉक की पकड़ में आएगा, जैसे पिछले साल अदानी था, अदानी के ऊपर जो रिपोर्ट थी उनकी काफ़ी हद तक मेरे को सही लगी थी और मैं हमेशा से Adani Stocks को ओवर वैल्यूड मानते आया हूँ। मैं एक ऐसा इंसान हूँ जिसने अगर मार्केट में कितना भी छोटा मोटा investment कर रखा है, तीन से चार परसेंट से ज़्यादा टोटल investment का कभी भी Adani Stocks में नहीं डाला, कितना ही प्रॉफिट दे दे। बट जब हम बात करते हैं एज ए रिटेल इन्वेस्टर अपनी सेविंग्स को लगाने की, लॉन्ग टर्म investment करने के लिए, तो हम बात करते हैं सेफ investment की। और मैं हमेशा कहता हूँ कि लॉन्ग टर्म investment का मतलब ये होता है अच्छी वैल्यूएशन वाले स्टॉक्स को निकालो, उनको सस्ते पे पकड़ो और होल्ड करो। जैसा वॉरेन बफेट सर ने सिखाया है, वैल्यूएशन के ऊपर काम करो। अब मार्केट में जो पैसा बह रहा है उसके पीछे आप बिल्कुल भी मत भागो। तो मेरा हमेशा से लॉन्ग टर्म investment को तो यही मानना रहा है। बट पिछले साल जो hindenburg की रिपोर्ट अदानी के ऊपर आई, काफ़ी हद तक मैं खुद को बचा पाया इस इतने बड़े क्रैश से अपने investment को, सिर्फ एक ही पॉइंट ऑफ व्यू पे कि मैं अदानी जैसे स्टॉक्स में इतना ज़्यादा investment नहीं करता जो कि रैली भागते हैं, जो एक साल में मेरा पैसा डबल कर रहे हैं, मेरे को वो स्टॉक्स पोर्टफोलियो में रखने ही नहीं है, सिंपल सी बात है। और रखने हैं तो बिल्कुल दो चार परसेंट का स्टेक रखना है, इससे बड़ा नहीं रखना, ताकि उसी में बड़ा प्रॉफिट मिलना होगा तो मिल जाएगा, अदरवाइज दिक्कत कभी भी हो सकती है। हम लॉन्ग टर्म investment एक सेफली पर्पज से करते हैं, आगे फ्यूचर देख के करते हैं, तो हमें वहां पर अच्छे स्टॉक्स को ही डालना चाहिए। अब उनकी रिपोर्ट पहले सही थी, बिल्कुल बढ़िया लॉजिक थे, सारी चीजें सही थी, बट क्या उसके ऊपर सेबी ने आज तक कोई एक्शन लिया?
ढंग से इन्वेस्टिगेशन हुआ नहीं हुआ, तो उन्होंने उस चीज़ को पॉइंट आउट करके सेबी चेयरपर्सन को यहाँ पर इस बार एलिगेशंस लगाए हैं, ठीक है। अब उनकी रिसर्च कितनी बार सही हुई है मार्केट को लेके, अपने इंडियन मार्केट की बात मत करो, सिर्फ अदानी की बात मत करो या अभी जो एलिगेशंस लगे हैं उसकी बात मत करो। hindenburg ने कई बार यूएस की बहुत सारी बाहर की कंपनियों के ऊपर भी काफ़ी सारी रिपोर्ट्स निकाली है और वो प्रॉपरली शॉर्ट सेलर है, नो डाउट मैं मानता हूँ। वो पहले सेल की पोजीशन बनाते हैं, उसके बाद में रिपोर्ट निकालते हैं, प्रॉफिट बनाते हैं, नो डाउट। बट क्या वो सिर्फ इंडिया के पीछे पड़े हैं क्या? कई लोगों का ये मानना है और काफ़ी सारे लोग यूट्यूब पर ये चीज़ बोल रहे हैं और न्यूज़ चैनल्स पर भी ये चीज़ बोल रहे हैं, भैया वो तो शॉर्ट सेलर है, वो तो बेचना चाहता है, प्रॉफिट बनाना चाहता है, कुछ भी रिपोर्ट निकाल के, कुछ भी एलिगेशन लगा के। वो इंडिया की, इंडिया का राइज नहीं देखना चाहता, इंडिया की ग्रोथ नहीं देखना चाहता, इसलिए डाल रहे हैं। भैया उन्होंने बाहर की कंपनीज के ऊपर भी काफ़ी सारे रिपोर्ट्स निकाली है और उनकी रिसर्च काफ़ी अच्छे से काम करती है। दूसरी बात अब हम करते हैं कि क्या उनमें इतनी हिम्मत भी है क्या, बिना प्रूफ्स के आप मेरे को बताओ कि एक इतनी बड़ी कंट्री इंडिया लीडर्स में अभी आ रहा है, वहां पर आप एक सबसे बड़ी रेगुलेटरी फाइनेंस की उसके चेयरपर्सन को डायरेक्टली टारगेट कर दो, ये बोल के कि आपका स्टेक है ऐसी ऐसी कंपनीज ऐसे ऐसे फंड्स के अंदर और आप भैया गलत हो। उनकी हिम्मत होगी क्या बिना किसी प्रूफ के करने की? कुछ तो होगा, चलो कुछ तो होगा। तो भैया ये सही है कि गलत है जो भी एलिगेशंस लगाए। अभी आपने बोलोगे कि भैया तू भी डायरेक्टली बात कर रहा है कि सेबी ही गलत है जबकि प्रूव नहीं हुआ है। मैं ये बात नहीं कर रहा हूँ, मैं अभी तक बात कर रहा हूँ hindenburg के थोड़े से बैकग्राउंड की। जैसे उन्होंने अदानी के ऊपर रिपोर्ट दी, बाहर की यूएस कंपनीज के ऊपर रिपोर्ट दी, जो भी चीज़ें उन्होंने करी, अभी तक उनका एनालिसिस सही रहा है। क्या आज तक भी अदानी के स्टॉक्स अपने हाई को ब्रेक कर पाए क्या? अपन एज ए रिटेल ट्रेडर सोचो, अदानी सोल का मेरे पास चार्ट ओपन है, दो सौ रुपये दो हज़ार बीस में था, दो हज़ार बाईस से अंदर दो साल के अंदर चालीस गुना शेयर चार हज़ार तक पहुंच गया। आज ग्यारह सौ बारह सौ रुपये पे अटका पड़ा है, कोई स्प्लिट वगैरह कुछ नहीं हुआ है चार्ट के ऊपर। बट आप खुद देखो, जिन्होंने टॉप पर बाय किया दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, सात ट्रैप है, फंसा तो ओवरऑल रिटेल इन्वेस्टर ही फंसा, तो कहीं ना कहीं ओवर वैल्यूएशन तो थी ना अदानी के अंदर, तो उसकी रिपोर्ट गलत तो नहीं थी। थोड़े बहुत एलिगेशंस, वो कहते हैं आटे में नमक चलता है, वो वाली बात है, बट ओवर वैल्यूएशन तो बहुत ज़्यादा थी। जो क्रैश आया उसके बाद में रिकवरी उतनी ज़्यादा हुई क्या? नहीं हुई। जो अच्छे सेक्टर्स हैं इनके, अदानी पोर्ट है, नो डाउट काफ़ी अच्छा काम कर रहा है, अदानी पावर है, काम कर रहा है, बट क्या हुआ अदानी ग्रीन का, अदानी सोल का, इनका क्या हुआ भैया? तो नो डाउट किसी हद तक वो सही थे, बाहर के उनके पहले की रिपोर्ट सही थी। अभी हो सकता है कि ये सही हो, हो सकता है ये गलत भी हो। सेबी चेयरपर्सन को लेके हो सकता है hindenburg की रिपोर्ट टोटली गलत भी हो, बस एक अफवाह हो और बिल्कुल फैक्ट्स पे बात ना की हो। अब हम इसके बारे में बात करते हैं भैया कितने परसेंट चांसेस हैं कि वो सही होंगे कि नहीं होंगे, क्योंकि अगर सही होते हैं सेबी चेयरपर्सन को लेके ये लोग, तो हमारे लिए बहुत ही चिंता वाली बात है। हमारा भरोसा इंडियन मार्केट से टोटली उठने वाला है। क्या करप्शन देखने को मिल रहा है वो हम उस लेवल का सोच सकते हैं।
जो रिपोर्ट आई है उसके अंदर जितने भी लेटर्स हैं, जितने भी उनके आर्टिकल्स के अंदर जितने भी फैक्ट्स पे उन्होंने बात की है, उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन बनती है। उन्होंने तो इल्ज़ाम लगा दिया, उन्होंने एलिगेशंस लगा दिया, अब आपका काम है कि आप उनको सही प्रूफ करते हो या आप उनको कुछ इन्वेस्टिगेट करके गलत प्रूव भी करते हो। आपका काम है एज ए रेगुलेटरी। तो ये इन्वेस्टिगेशन पे डिपेंड करता है। अभी तक जब तक इतनी बड़ी एंटिटी रेगुलेटरी, मैं खुद इंडियन हूँ, मैं खुद मानता हूँ कि सेबी जिसके लिए रेस्पेक्ट होनी चाहिए, ठीक है, अगर उसके ऊपर कोई बाहर का बंदा एलिगेशंस लगा रहा है तो उन एलिगेशंस को गलत माना जाएगा जब तक वो प्रूव नहीं होता। सीधी सी बात है। तो हमारे लिए अभी तक वो एलिगेशंस नहीं है, मार्केट के ऊपर शायद उसका इम्पैक्ट अभी ज़्यादा कुछ ना पड़े, बट अगर वो चीज़ प्रूव हो जाती है, बात अगर की है कि अगर वो लोग सही प्रूव हो जाते हैं तो हमारे लिए चिंता वाली बात कितनी है, ठीक है। अब क्या ये इन्वेस्टिगेशन भी होगी कि नहीं होगी, ये भी एक बड़ा क्वेश्चन है। बात आई गई तो नहीं हो जाएगी, होनी तो चाहिए। अब ये इन्वेस्टिगेशन होगी भी तो कौन करेगा, सीबीआई जैसी एंटिटीज करेगी या डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट करेगा, वो मैटर करता है। करना टॉप में सुप्रीम कोर्ट को ही चाहिए, तभी एक सही इन्वेस्टिगेशन हो पाएगी। तो ये भी चीज़ इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं भाई, हमने दोनों तरफ की बात करी, हम नहीं बोल रहे कि डायरेक्टली सेबी चेयरपर्सन इन्वॉल्व है, हम ये भी नहीं बोल रहे कि hindenburg गलत हो सकता है, हमने उसकी रिसर्च के हिसाब से, डेटा के हिसाब से बोल रहे हैं भैया तू सही होता है, बट इस बार तूने हमारे हेड को सीधा बोला है तो हम अभी तेरे सपोर्ट में नहीं है। हम बोल रहे हैं कि भैया या तो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, हमें भी सच पता चलना चाहिए, बट अभी तक हम कहीं भी ऐसा डायरेक्टली नहीं बोल के चलेंगे कि भैया सेबी ही गलत है। बात रही अदानी की, मैं हमेशा से शुरू, शुरू से इसको ओवर वैल्यूड मानता आया हूँ। मेरा investment हमेशा बहुत छोटा रहा है। ऐसे स्टॉक्स में लॉन्ग टर्म investment करना मैं प्रेफर बिल्कुल भी नहीं करता हूँ, क्योंकि कब आपको फंसा देंगे पता नहीं है। अभी इलेक्शन में आठ परसेंट की निफ्टी में सेलिंग आई थी, वहाँ पर अदानी के शेयर्स बीस पच्चीस परसेंट करेक्ट होते हुए दिखाई दिए। तो जो स्विंग Trader है, जो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर है, जिसने अपना छोटा मोटा पैसा छः आठ महीने एक साल के लिए लगा रखा है, वो लोग कब फंस जाते हैं पता नहीं चलता, तो मेनली उनका ही लॉस होता है। तो एज ए रिटेल इन्वेस्टर आपको ऐसे स्टॉक्स पे पहली बात जिनमें रिटर्न्स अच्छा देखने को मिल सकता है बट रिस्क बहुत बड़ा है, तो आप अगर अपनी सेविंग्स डाल रहे हो तो आपको थोड़ा सा बच के रहना होता ही है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि भैया मार्केट पे इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा। वीडियो बड़ा हो जाएगा नो डाउट, आप भी अपना व्यू नीचे कमेंट्स में दे सकते हो। बात करते हैं मार्केट पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। क्या कल खुलते ही मार्केट क्रैश करेगा? क्या क्या निफ्टी चौबीस हज़ार तीन सौ के आसपास चल रहा है, वहां से सीधा निफ्टी में एक बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी कि क्या अदानी स्टॉक क्रैश करेंगे कि नहीं करेंगे? तो भैया अगर दो तीन चार परसेंट का भी गैप डाउन देखने को मिल जाता है, मैं सरप्राइज नहीं होऊंगा। पहली बात, मार्केट उस पीक पर है जहां से करेक्शन कभी भी देखने को मिल सकता है, बट नो डाउट एक पॉइंट यहां पर आता है डीआईएज में आज के टाइम पे इंडिया में इतना कंट्रोल आ गया है कि वो मार्केट को कब वापस से ऊपर ले जाएं, पैसा फ्लो करवा के आपको नहीं पता। और अभी के टाइम पे पिछले एक साल के अंदर आज निफ्टी की मैं बात करूं तो निफ्टी के डेली कैंडल की अगर मैं बात करता हूं, इलेक्शन में आठ परसेंट की गिरावट देखने को मिली हमको। इलेक्शन टाइम पे कितना, आठ से नौ परसेंट इंडेक्स का गिरना। तेईस हजार दो सौ से निफ्टी गिरा ऑलमोस्ट इक्कीस हजार दो सौ, कितना पॉइंट, दो हजार पॉइंट। आज डेढ़ महीने के अंदर अंदर निफ्टी ने हाई क्या लगाया, इक्कीस हजार से कितना लगाया, ऑलमोस्ट पच्चीस हजार के ऊपर। तो सोचने वाली बात तो है कि मार्केट में कितना पैसा फ्लो हो रहा है। इलेक्शन में दस परसेंट की गिरावट तो रिकवरी मिली मिली, उसके बाद में तेईस तीन सौ से पच्चीस हजार सौ भी मार्केट एक डेढ़ महीने में आ गया। क्या इंडेक्स चार हजार पॉइंट की रैली कब किया था हिस्ट्री में, सिर्फ एक से डेढ़ महीने के अंदर। तो क्वेश्चन वाली बात तो है, इंडिया ग्रोथ में है, मार्केट ऊपर जा रहा है। मैं खुद अभी भी एक साल तक कम से कम मार्केट के अंदर बुलिश हूँ, क्योंकि फंडामेंटली निफ्टी का पीई उतना महंगा नहीं चल रहा है। एक बार निफ्टी का पीई देख लेते हैं कितना चल रहा है, और निफ्टी के पीई का भी P ratio, price to earning ratio का भी क्या मतलब होता है, ठीक है। निफ्टी पीई आप गूगल पे लिखोगे सिंपली आपके पास काफ़ी सारी वेबसाइटें आ जाएगी, किसी को भी ओपन कर लो। निफ्टी का पीई चल रहा है ट्वेंटी टू के आसपास। वॉरेन बफेट जैसे बड़े बड़े इन्वेस्टर, बेंजामिन ग्राहम जैसे जिन्होंने बुक्स लिखी है द इंटेलिजेंट इन्वेस्टर, ये लोग कहते हैं जब भी इंडेक्स पी अड़तीस चालीस के आसपास चला जाए, मार्केट अपने पीक पर है, अपना पोर्टफोलियो बेच के ख़त्म करो। जब भी निफ्टी का पी बारह पंद्रह के नीचे आ जाए, पंद्रह के नीचे, आप अपना घर बार बेच के, ज़मीनें बेच के भी मार्केट में पैसा लगाओगे तो आने वाले दो तीन साल में पैसा कमा लोगे। मार्केट आपको इतना सस्ता देखने को मिल रहा है। तो अभी ट्वेंटी टू का पी क्या बहुत ज़्यादा महंगा है क्या? नहीं है भैया। तो मार्केट गिरने के चांसेस तो क्रैश होने के चालीस पचास परसेंट आधा हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, ऐसा डर तो मार्केट से बिल्कुल निकाल दो, ये चीज़ पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। अभी एटलीस्ट नहीं है। गिरेगा, हर चार पाँच साल में एक क्रैश देखने को मिलता है, दो हज़ार अट्ठारह, दो हज़ार बीस, उससे पहले दो हज़ार बारह, उससे पहले दो हज़ार आठ, दो हज़ार दो, हर पाँच चार पाँच छः साल के अंदर आपको एक क्रैश देखने को मिलता ही है। दो हज़ार बीस के बाद दो हज़ार चौबीस में आपको एक दस परसेंट का करेक्शन ऑलरेडी देखने को मिल गया, एक ही दिन के अंदर देखने को मिल गया। तो अभी इतना बड़ा डर मत रखो, मार्केट बिल्कुल आधा हो जाएगा। बट क्या हमेशा टॉप से निफ्टी दस परसेंट गिरने की पोटेंशियल रखता है क्या? बिल्कुल रखता है। कभी भी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, प्रॉफिट बुकिंग के कभी भी एक सेलिंग पोजीशन बन सकती है। चार साल से हमारा मार्केट कंटिन्यू एक अप ट्रेंड के अंदर है, लॉन्ग टर्म तीन चार महीने तक कोई भी एक डाउन ट्रेंड बना ही नहीं रह पाया है, तो नो डाउट मार्केट कभी भी एक डाउन ट्रेंड में आ सकता है। दस बारह परसेंट का करेक्शन जब भी आएगा मैं कुछ सरप्राइज नहीं होऊंगा। और दस बारह करेक्शन का परसेंट का करेक्शन का मतलब है अपने स्टॉक्स जो हैं वो उससे थोड़ा सा ज़्यादा पंद्रह से बीस परसेंट का करेक्शन दिखा सकते हैं क्या? बिल्कुल दिखा सकते हैं, तो कोई सरप्राइजिंगली बात आपके लिए होगी नहीं। I hope आप टेक्निकली भी साथ में थोड़े से फैक्ट्स के साथ भी इन चीज़ों को समझ रहे होंगे। जितना मैं समझता हूं मैं आपको सिर्फ उतना सिखा सकता हूं। तो निफ्टी का यहाँ से एक डाउन ट्रेंड में जाना और यहाँ से निफ्टी का वापस से इलेक्शन रैली तक कुछ इक्कीस हजार कभी भी टच करना कोई बड़ी बात नहीं होगी, वो सरप्राइजिंगली नहीं होगा। चौबीस हजार से इक्कीस हजार आना कभी भी निफ्टी के लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी। चाहे ये रिपोर्ट नहीं भी आई हो फिर भी मैं मान के चलता हूँ टॉप से निफ्टी कब दो ढाई हजार पॉइंट नीचे फिसल जाएगा, मेरे लिए कोई सरप्राइजिंग बात नहीं होगी। मार्केट में इतना प्रॉफिट बुकिंग कभी भी आ सकता है। जिस स्पीड से ऊपर मार्केट जा रहा है उतना स्पीड से जब प्रॉफिट बुकिंग आती है तो उतना थोड़ा सा बड़ी आती है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं भैया निफ्टी की, हमने बात कर ली कि करेक्शन देखने को मिल सकता है। अभी थोड़ा सा हम मार्केट का व्यू भी लेंगे, मंडे को मार्केट कैसे ओपनिंग होता है तो क्या वक्त ट्रेड वगैरह होना चाहिए, बट हम डायरेक्टली पहले आ जाते हैं अदानी के स्टॉक्स के ऊपर। Adani Stocks में आप देखोगे अदानी पोर्ट भैया नो डाउट बुलिश है। अदानी पोर्ट में आपको एक अच्छा बुलिश रैली दिखाई दिया है और इसके बाद में मंथली कैंडल आप अदानी पोर्ट्स के अंदर देखेंगे तो क्या investment बना के रखना चाहिए क्या? टेक्निकली अच्छा खासा ब्रेकआउट 1000 के लेवल्स के आसपास था, वहां पर तक का करेक्शन आ जाए बहुत बड़ी बात है। इलेक्शन टाइम पे ग्यारह बारह सौ की प्राइस तक गिरा था, अगर वहां तक वापस से देखने को मिलता है अदानी पोर्ट नो डाउट एक investment करना, जो इनके अच्छे स्टॉक्स है उन पे थोड़ा बहुत भरोसा बनाए रख सकते हो आप। 1200 का प्राइस 1500 के आसपास चल रहा है, 20% का करेक्शन कभी भी आना कोई बड़ी बात नहीं है। जस्ट इन केस आता है तो पता नहीं है कल आएगा भी कि नहीं आएगा, अभी तक तो ये भी नहीं पता, मेरे को डाउट है कि सेलिंग आएगी भी कि नहीं आएगी Adani Stocks में, बट अगर आता भी है 1200 के आसपास अदानी पोर्ट में investment वापस से बन सकता है। जस्ट इन केस और ज्यादा फिसल जाए तो नौ सौ नब्बे हजार रुपए के आसपास अच्छे सपोर्ट है, वहां पर आप इसको ले सकते हो, अच्छा स्टॉक है। अदानी पावर भैया, अदानी पावर के अंदर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं long term trend negative start हो सकता है। स्टॉक बहुत महंगा है, स्टॉक नो डाउट बहुत महंगा है, बट कहीं ना कहीं अगर आपको सात सौ रुपये का स्टॉक चल रहा है, पाँच सौ रुपये के आसपास या पाँच सौ के नीचे कभी भी देखने को मिले, आपको एक investment करना चाहिए। नो डाउट वापस से आपको थोड़ा बहुत रिटर्न वापस ऊपर घूमते हुए दिखा सकता है। इतना बड़ा कंपनी इतना जल्दी जीरो नहीं हो जाती, ठीक है। जो ओवर वैल्यूड स्टॉक्स हैं, अदानी एंड का क्या हाल है देखते हैं चार्ट के हिसाब से, बत्तीस सौ रुपये के आसपास चल रहा है। जो गिरावट आई थी वो चार हजार रुपये से बारह सौ रुपये तक की आई थी अदानी एंड में, अदानी एंटरप्राइजेस, ठीक है। चार हजार रुपये से बारह सौ, ग्यारह सौ रुपये तक गिरा था और ग्यारह सौ से रिकवर करके अभी तीन हजार तक वापस आ चुका है। तो डबल टॉप कभी भी देखने को मिल सकता है, बड़ी गिरावट कभी भी आ सकती है। सपोर्ट कहीं नहीं दिखेंगे, दो हजार के आसपास भी स्टॉक आएगा तो महंगा रहेगा। जस्ट इन केस कभी कुछ क्रैश होगा हजार बारह सौ पर देखने को मिलेगा तो बाय करेंगे, जो कि मिलना मुश्किल है। बट इतना बड़ा तीन हज़ार का स्टॉक हम हज़ार रुपये पे बात करेंगे तो लोगों को लगेगा कि हम सेंसलेस बातें कर रहे हैं, बट ऐसे स्टॉक्स में कब क्या हो जाए पता नहीं चलता। जो हिस्ट्री बोल रही है मैं सिंपली वही बोल रहा हूँ। इसी को अगर मैं पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम में देख रहा होता चार्ट के ऊपर तो आप बोल सकते थे ना शायद डबल टॉप बना के नीचे नेकलाइन ब्रेक कर सकता है, तो डेली कैंडल्स की या मंथली कैंडल की मैं बात करूँ तो चार्ट तो सिंपली यही कह रहा है कि भैया डबल टॉप बना तो नेकलाइन ही नीचे हज़ार रुपये पर आ रही है, नेकलाइन नहीं आ रही, एटलीस्ट पिछला स्विंग कितना है वो तो देख ही सकते हो। तो पिछला स्विंग ही आपका है 2100 का, अभी चल रहा है 3100 के आसपास। तो पहला सपोर्ट 2100 के आसपास का यहाँ नहीं रुकता है तो सीधा ग्यारह बारह सौ तक गिरता हुआ दिखाई देगा, जिसके आसपास आपको इन्वेस्टमेंट नीचे की तरफ तो इतना नीचे मिल जाए तो करना ही चाहिए। ऐसा कोई ऐसा कोई बड़ी डरने वाली बात नहीं है कि बिल्कुल ख़त्म। डरने वाली तो है कि स्टॉक पचास परसेंट से ज़्यादा गिर जाएगा, मैं भी क्या बोल रहा हूँ, बट हाँ नीचे मिलता है Adani and Adani green overall और अदानी एंड सोल, इन तीनों के अंदर डरने वाली बात है। पोर्ट और पावर को आप और भी उठा सकते हो, नीचे मिलता है। इन स्टॉक्स के अंदर आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए, कब पचास परसेंट नीचे आ जाएंगे आपको नहीं पता। तो ऐसे स्टॉक्स के अंदर लो रैली पकड़ो, प्रॉफिट बुकिंग करते चला करो। जब बहुत ज़्यादा डिप मिल जाए, तीस चालीस परसेंट स्टॉक नीचे मिल जाए, जैसे पिछले साल मिला था, जैसे पच्चीस परसेंट तो अभी हमको एक ही दिन इलेक्शन वाले दिन मिल गया था, तब उठाओ, एक रैली पकड़ो दस पंद्रह बीस परसेंट की, डबल भी हो जाता है या फिफ्टी परसेंट भी रिटर्न मिल जाते हैं, उनको काट दिया करो, ज़्यादा कुछ रखने की उनको ज़रूरत नहीं है। स्टॉप लॉस आपके क्या होने चाहिए वो आप मेरे से लाइव में आके पूछ लेना। अगर आपके यहाँ पोजीशन है, जस्ट इन केस कल मंडे को आधा एक परसेंट ओ पाँच दस परसेंट नीचे मिलते हैं अदानी, दस परसेंट नीचे गिरते हैं, तो आप स्टॉप लॉस वगैरह कुछ आके चार्ट हम लाइव में डिस्कस कर लेंगे। बात करते हैं हम निफ्टी की भैया डेली कैंडल्स के अंदर मंडे के लिए हमारा क्या व्यू होना चाहिए, ठीक है। अब मैं आपको ये बात बता दूं कि निफ्टी के ऊपर इसका इफेक्ट अगर कल नहीं पड़ा तो बाकी कब पड़ेगा। पॉइंट ये है कि ये जितने भी पॉइंट्स बाहर आए, जो फैक्ट्स बाहर आए, अगर ये लेजिट साबित होते हैं तो निफ्टी पे क्या फ़र्क पड़ेगा, और अगर ये सिर्फ बेवजह की अफवाहें हैं, ये सारे फैक्ट्स गलत निकलते हैं hindenburg से, तो मार्केट में क्या फ़र्क पड़ेगा। मार्केट अभी एक साल के लिए छः आठ महीने के लिए बुलिश है। निफ्टी आराम से छब्बीस हज़ार के आसपास तक मेरे को लग रहा है कभी भी पहुंच जाएगा। अगर ये चीज़ें गलत साबित होती है तो मैं मार्केट में अभी भी हज़ार पॉइंट बुलिश हूँ। क्यों बुलिश हूँ उसका भी एक कारण मैं आपको बताता हूँ। ऐसी कैंडल्स जब मार्केट में बनती है तो ये पूरी सारी भी जितनी बाइंग आई है पिछले छः महीने में सबको डाइजेस्ट कर जाती है चार्ट के ऊपर। आप पीछे कभी भी देखना, जब जब मार्केट में ऐसी क्रैश वाली कैंडल बनी और उसके बाद में मार्केट ने उसका हाई तोड़ा तो मार्केट को छः महीने लगे वापस से वैसी कैंडल बनाने में, ठीक है। ये चीज़ जनरली होती है, चार्ट के ऊपर भी होती है और डाइजेस्ट एडजस्टमेंट थ्योरी अपने इन्वेस्टमेंट पे भी काम करती है, ठीक है। मार्केट में एक तो पैसा भी बहुत आ रहा है, हर महीने तीस से चालीस लाख डीमेट अकाउंट खुल रहे हैं, हर महीने पाँच से दस लाख लोग नए म्यूचुअल फंड एसआईपी से स्टार्ट कर रहे हैं। म्यूचुअल फंड का बहुत पैसा मार्केट के अंदर फ्लो हो रहा है, तो मैं फिलहाल मार्केट को बुलिश लेके चल रहा हूँ। एलआईसी म्यूचुअल फंड जितना भी छोटे मोटे ये डीआई इन्वेस्टमेंट है, सब मार्केट को अच्छा खासा ऊपर लेके जा रहे हैं। अब बात करते हैं कि इसका इम्पैक्ट निफ्टी पे क्या पड़ेगा। जस्ट इन केस मान के चलो कल तीन चार परसेंट का गैप डाउन ओपन हो जाता है, जस्ट इन केस चौबीस हज़ार तीन सौ में बंद होता है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड के नीचे हमारा निफ्टी यहाँ पर ओपन होता है। पहली बात, गैप डाउन हुआ तो इफेक्ट दिख गया।
सपोर्ट बन गए जब तक तेईस नौ सौ से ऊपर है मार्केट, तेईस नौ सौ के ऊपर अगर मार्केट ने एक बी कैंडल ग्रीन बना दी तो वहां पर पैसा डलना स्टार्ट हो जाएगा, फिर से फ्लो होना, और कब मार्केट वापस से रिकवरी कर जाएगा आपको पता चलेगा नहीं। जस्ट इन केस मार्केट 24,000 के नीचे खुला, इसका मतलब है दो ढाई परसेंट से बड़ा गैप डाउन ओपन हुआ, चार पांच परसेंट तक की भी सेलिंग दिखाई दी, मार्केट कुछ एक डेढ़ हफ्ते तक सेलिंग प्रेशर में थोड़ा बहुत बना रहेगा। मेन नेगेटिविटी आपको मार्केट में कब दिखाई देगी? जब जितने ये एलिगेशंस आए हैं इनके ऊपर एक्शन नहीं लिया गया। एक्शन इन द सेंस कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, इनकी तरफ से कुछ पॉइंट्स प्रूव नहीं हुए कि भैया हम गलत नहीं हैं, या फिर hindenburg ने कुछ और रिपोर्ट पोस्ट कर दी रिप्लाई में। जस्ट इन केस सात दिन के अंदर ये जो भी केस है वो 50% भी सॉर्ट आउट नहीं हुआ या क्लियर नहीं हुआ पब्लिक के अंदर कि इन्वेस्टर्स के अंदर कि भैया कौन सही है कौन गलत है, भरोसा उठने लगेगा रिटेल इन्वेस्टर का भी, बाहर के इन्वेस्टर्स का भी, डीआईएस का भी भरोसा उठने लगेगा। तो आपका अगर भरोसा उठे तो आप क्या करोगे? आप करोगे भैया जितना भी investment है, जितना भी पैसा डला हुआ है, प्रॉफिट बुक करके काट के खत्म करो। फिलहाल के लिए म्यूचुअल फंड्स वगैरह से भी विड्रॉल मारो, सब कुछ करो, एंड करो फिलहाल के लिए अपना पोर्टफोलियो, बाद में होगी देखा जाएगा। मेरे को भैया इस झंझट में नहीं फंसना है, सीधी बात है। तो अगर पाँच सात दस दिन के अंदर, एक डेढ़ हफ्ते के अंदर कुछ भी सॉर्ट आउट नहीं होता है तो मार्केट से भरोसा उठेगा। प्रॉफिट बुकिंग के लिए मार्केट पंद्रह बीस परसेंट का तक का करेक्शन आने वाले डेढ़ दो महीनों में दिखा सकता है, वो होगा एक महीने बाद में। इसके लिए इसको चार्ट पे भी कुछ बायर ट्रैप दिखाना पड़ेगा, एक बाउंस बैक दिखाना पड़ेगा, उसके बाद में कुछ हो सकता है सेलिंग आए। बाकी अभी के हिसाब से दो ढाई परसेंट से बड़ी सेलिंग से ज़्यादा मेरे को मार्केट नहीं लग रहा है। तेईस नौ सौ चौबीस हज़ार के नीचे मार्केट को दो तीन दिन सस्टेन करना पड़ेगा चार्ट के हिसाब से, उसके बाद में हम तेईस हज़ार तक की रैली प्लान कर सकते हैं, जो मैं आपको बता रहा हूँ, जिसके लिए थोड़ा सा होल्ड बनेगा, नीचे गिर के वापस से प्रॉफिट बुकिंग, वापस से अगेन नीचे गिरने के बाद में रैली स्टार्ट होगी, ठीक है। तो ये चीज़ मार्केट में हो सकती है, पर ये सारी चीज़ें दो चार दिन में सॉर्ट आउट हो जाती है। अगर पाँच सात दिन में, ज़्यादा से ज़्यादा एक डेढ़ हफ्ता सॉर्ट आउट हो जाती है, तो उसके बाद में मार्केट फिर से अपनी रैली पकड़ लेगा और जो पच्चीस हज़ार ब्रेक करके वापस पच्चीस पाँच सौ तक की रैली दिखाना कोई बड़ी बात नहीं होगी। पर नो डाउट अदानी के स्टॉक्स फिर से अटक जाएंगे। investment थोड़ा सा सोच समझ के अगर करना, बड़ा डिप मिले पच्चीस तीस परसेंट का तो बाय करना, पाँच सात परसेंट के डिप में बाय करके फंस सकते हो। जिनके पास पोजीशन है होल्ड करो, कोई डरने वाली बात नहीं है। अच्छे स्टॉक्स के अंदर जिनके पास स्टॉक्स ही बुरे हैं उनको हमेशा मार्केट से डरना चाहिए, ऐसी न्यूज़ आए या ना आए उनको फ़र्क नहीं पड़ता। बाकी रही बात लॉन्ग टर्म investment की, लॉन्ग टर्म investment दस पंद्रह साल के पॉइंट ऑफ व्यू से जिनको देखना है उनको तो कभी कोई डरने की जरूरत नहीं है अच्छे स्टॉक्स में। बाकी ऐसे स्टॉक्स के अंदर प्रॉफिट बुकिंग करते चलना बनता है, ठीक है। मैं किसी भी एक साइड में कभी बात नहीं करता, मैं फैक्ट्स पर थोड़े एनालिसिस पर बात करता हूँ।
उतना बड़ा ट्रेडर या रिसर्च एनालिस्ट हूँ नहीं अभी जितनी मेरे को बातें करनी चाहिए, तो अपने लेवल तक की मैं बातें करता हूँ। जितना चार्ट है, थोड़ा फंडामेंटल है, थोड़े फैक्ट्स है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। बैंक निफ्टी का भी एक बार देख लेते हैं कि भैया बैंक निफ्टी का हमारा क्या पॉइंट ऑफ व्यू हो सकता है। पीएसयू वीक हो सकते हैं, हाई से काफ़ी नीचे हैं पीएसयू। इसी के साथ में आप देखोगे अगर डिप लगा तो बैंक निफ्टी में कब एक बड़ी रैली आ जाएगी, सैंतालीस अड़तालीस हज़ार, दो ढाई तीन हज़ार पॉइंट की रैली कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो बैंक निफ्टी अगर फिफ्टी थाउजेंड के फिफ्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड चल रहा है, पचास हज़ार के नीचे तो आराम से आ जाएगा। बट बैंक निफ्टी अगर उनचास हज़ार तक भी आया ना, मतलब हज़ार पंद्रह सौ पॉइंट भी गिर गया, तो बैंक्स के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा रिकवरी वापस दिखाना और ऊपर वापस से जाना। स्ट्रगल करेगा, ऊपर हर्डल फेस करेगा, जिसकी वजह से बैंक निफ्टी में लॉन्ग टर्म एक साइडवेज टू डाउन ट्रेंड तीन चार महीने के लिए स्टार्ट हो सकता है। बड़ी सेलिंग आती है, जस्ट इन केस नेगेटिव चीजें प्रूव होती है तो बैंक निफ्टी के नेक्स्ट टारगेट पैंतालीस छियालीस हजार तक के भी बन जाएंगे। निफ्टी के मिनिमम टारगेट इक्कीस हजार इक्कीस पाँच सौ तक की रैली भी बन जाएगी। बट ये चीजें अभी नहीं होगी, तो दिमाग से निकाल के चलो। अगर ये एलिगेशंस राइट प्रूव होते हैं, कुछ इन्वेस्टिगेशन, पहली बात तो ये सारी चीजें टाइम भी बहुत लेती है, तो इतना एज सच कोई बड़ा सेलिंग अभी नहीं दिख रहा है। जस्ट इन केस कुछ होता है तो इतने टारगेट्स निफ्टी में इक्कीस हजार के आसपास का इन्वेस्टमेंट, बैंक निफ्टी में पैंतालीस छियालीस ऑलमोस्ट फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास का इन्वेस्टमेंट आप कर सकते हो। जो बेसिकली इलेक्शन के लो लगे थे वो आपके यहाँ पर आप सपोर्ट चार्ट्स के ऊपर बन सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। कुछ गलत बोल गया हूँ तो उसको अवॉइड कर देना, क्रिटिसाइज करने की जरूरत नहीं है। फिर भी आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू नीचे कमेंट्स में दे सकते हो। Thank you.